गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। तो आइए देखते हैं क्लास सेवन का जो पढ़ रहे थे lesson twelve Chinese our neighbour का जो रीडिंग कंप्रहेंशन है उसको, है ना। तो क्या बोला जा रहा है, tick write the correct sentence. तो यहाँ आप देख सकते हैं change lives in our age, तो चेंज अपने हमारे एज में नहीं जीता था, हमारे एज का नहीं था, तो गलत है यहाँ पर। Change lived before the invention of silk, तो ये भी गलत है स्टूडेंट्स, है ना। Change lived before the invention of paper, तो ये भी गलत है। Change lived during the age when paper was invented, तो चेंज उस एज का है जब पेपर का खोज हो चुका था, तो ये सही है। दूसरा है राइट ट्रू और फॉल्स अगेंस्ट द स्टेटमेंट। अब ट्रू और फॉल्स बताना है, है ना। It was the festival of harvest, तो ये हार्वेस्ट का फेस्टिवल था बोल रहे हैं, तो ये गलत है। It was the festival of light, तो यह जो त्यौहार था त्योहारों का रोशनियों का लाइट है, तो ये भी गलत है। It was the festival of lanterns, तो ये सही है, है ना। डी है it was the festival of new year, तो ये भी सही है, ये नया साल का त्यौहार था, ये सही है। और it was the festival of kite flying, यह पतंग उड़ाने वाला त्यौहार था, तो ये गलत है स्टूडेंट, है ना। तो इसको आप लोग देखेंगे, आपके पेपर में आता है, एग्जाम में पूछा जाता है। अब चूज़ द करेक्ट आंसर, सही आंसर चूज़ करके लिखना है। The great wall of China is, है ना, तो जो चाइना का वाल है वो 2400 किलोमीटर लॉन्ग है, तो इसमें ऑप्शन में दिया है 2500 किलोमीटर लॉन्ग, 2700 किलोमीटर लॉन्ग, 2300 किलोमीटर लॉन्ग, 2400 किलोमीटर लॉन्ग। तो यहाँ पर 2400 किलोमीटर लंबा है चाइना का वाल, जो सबसे बड़ा दीवार है दुनिया में। The wall is stretched along the river, है ना, तो जो दीवार है वो कौन से नदी से जुड़ी हुई है बोल रहे हैं, तो यहाँ पर हंगहो नदी से जुड़ी हुई है। यहाँ पर लो नदी दिया है, येलो रिवर दिया है, दिया है और साइकियोंग दिया है। तो यहाँ पर क्या लिखना है आंसर में, हंगहो है। <clears throat> अब वोकेबुलरी देखते हैं। एड आई ओ एन, है ना, to the word given in column A and write them in column B. यहाँ पर आई ओ एन जोड़कर लिखना है बोल रहे हैं। तो कैलकुलेट का आप कैलकुलेशन बना सकते हैं, देख रहे हैं आप। सेलिब्रेट का सेलिब्रेशन, डिक्टेट का डिक्शन, डिक्टेशन और पार्टिसिपेट का पार्टिसिपेशन, वेकेट का वैकेशन, नरेट का नरेशन और ऑपरेट का ऑपरेशन, लोकेट का लोकेशन। तो ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है fill in the blanks choosing the correct word from the box. जो बॉक्स में दिया, दिया हुआ है उसको भरना है बोल रहे हैं। तो पहला है land which produce good crop has soil, तो यहाँ पर फर्टाइल आ जाएगा स्टूडेंट्स, है ना।
तो यहाँ पर जो अच्छे, अच्छी मिट्टी होती है वहाँ पर अच्छा फसल होता है बोल रहे हैं। Prices of all the items are nowadays, है ना, तो जितने भी आज, आज सामान है उसका रेट बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो इंक्रीजिंग आ जाएगा यहाँ पर। Nowadays we are using a lot of blanks made of steel. आजकल हम बहुत सारे मात्राओं में बर्तनों का उपयोग करते हैं, स्टील बर्तन होते हैं ना, तो बर्तनों का उपयोग, अटेंसिल आ जाएगा यहाँ पर। चौथा, modern age is called age of the invention. तो मॉडर्न जो एज है, आधुनिक युग है, वो खोजों का युग है, मतलब कई प्रकार के वस्तुओं का खोज होते रहता है अभी, है ना। पांचवा है we are a part of a great Indus valley civilization. तो यहाँ पर सिविलाइजेशन आ जाएगा। और blanks a fence around this field, तो यहाँ पर स्ट्रेच आ जाएगा। और नेक्स्ट है मैच द कलम, तो यहाँ पर कलम को मिलाना है, तो आप देख सकते हैं मैंने, मैं मिलाया हुआ हूँ, फिर बता देते हैं एक बार। मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स का होता है द साइंस ऑफ नंबर, है ना। यहाँ पर नंबर, जहाँ नंबर हो, अंक दिया रहता है, उसको मैथमेटिक्स कहा जाता है। सिविक्स, सिविक्स को देखते हैं दूसरा क्या, क्या लिखा है कि the study of government and its business, है ना, कि जो प्रशासन की पढ़ाई करना, है ना, इसके व्यापार के बारे में जानना सिविक्स कहलाता है। जियोग्राफी, जियोग्राफी मीन्स होता है भूगोल, तो the science of the description of the earth, है ना, जो पूरे हमारे धरती के बारे में जानकारी रखता है, अध्ययन करता है, उसको जियोग्राफी कहते हैं। बायो, बायोलॉजी, बायोलॉजी देखते हैं क्या है, the science of living things, है ना, ये लिविंग थिंग्स जितने भी जीव जंतु के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं उससे उसको बायोलॉजी कहते हैं। एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी देखते हैं पांचवा, the scientific study of stars and a planet आ जाएगा यहाँ पर। और बोटनी, बोटनी का है the science of, the scientific study of stars and planet. History का आ जाए, सॉरी बोटनी का student the science of plants आ जाएगा। और हिस्ट्री का आएगा the study of past event. History मतलब जो हम भूतकाल के बारे में जानते हैं। तो स्टूडेंट आप यहीं पर जो रीडिंग कंप्रेशन है लेसन से, अ, क्लास सेवन लेसन ट्वेल्थ का ये खत्म होता है। आई होप आपको समझ आया होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you very much.